आपने थंबनेल तो देखा ही होगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने YouTube home page है जो आपके चैनल का, उसकी सेटिंग्स कैसे करनी है, कैसे आप और भी टैब्स उसमें ऐड कर सकते हैं। तो YouTube की जल्दी ही एक बहुत बड़ी अपडेट आने वाली है, उसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो में। देखो, यहाँ पे हमने बात की है Videos की, शॉर्ट्स की और Live की। जो हम अभी देखते हैं ना, जब भी आप कोई भी चैनल विजिट करते हैं या अपना खुद का भी चैनल विजिट करते हो, उसमें क्या आता है, उसमें ये वाला सेक्शन आता है। देखो, सबसे पहले होम लिखा रहता है उस चैनल पे, फिर Videos होती है, फिर प्लेलिस्ट होता है, फिर कम्युनिटी टैब होती है, फिर उसके बाद चैनल होता है, उसके लास्ट में अबाउट सेक्शन होता है, जो हमारे चैनल के बारे में हम अबाउट लिखे रखते हैं। लेकिन जो अब नई अपडेट आने वाली है उसमें बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। वीडियो को ध्यान से देखना है आपको और लास्ट तक देखना है, कोई भी एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है, वरना आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए। तो हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। तो देखिए, ये है एक channel creators insider. Creators insider क्या करता है, ये जब भी YouTube पे कोई नई फीचर आने वाली होती है या कोई भी वो टेस्टिंग कर रहे होते हैं ना, उससे रिलेटेड Videos बनाते हैं। तो उन्होंने एक लेटेस्ट वीडियो कल ही अपलोड की है, उसमें उन्होंने क्या बताया है कि जैसे हमारा पहले ओनली वीडियो सेक्शन आता था, वैसे ही अब शॉर्ट सेक्शन भी आएगा। बहुत सारे लोगों की ये क्वेरीज होती थी कि यार हमारे चैनल पे हम अगर Live स्ट्रीम भी करते हैं, शॉर्ट्स भी अपलोड करते हैं, Videos भी अपलोड करते हैं, तो वो सारी चीज़ें है ना वीडियो सेक्शन में दिखती रहती हैं और वहाँ से यूज़र को क्या होता है, बहुत सारा इशू होता है, क्योंकि सारी की सारी Videos यहीं पे होती है, उसको मिलता ही नहीं है वीडियो। आपके चैनल पेज के जो व्यूज़ होते हैं, जो हमारे चैनल पेज से व्यूज़ आते हैं, वो क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं उसी चक्कर में, क्योंकि जो यूज़र है जो आपकी वीडियो देखना चाहता है उसको एक परफेक्ट वीडियो जो देखने आया है वो वीडियो मिल नहीं पाती है। तो अभी हमारे पास क्या आ जाएगा, Videos आ जाएगा एक सेक्शन, जहाँ पे जो भी वीडियो आपने अपलोड की है या प्रीमियर की है वो आएगी वीडियो सेक्शन में। उसके बाद शॉर्ट्स आ जाएगा। अभी क्या होता था, Videos के अंदर ही शॉर्ट्स, Live स्ट्रीम सब होता था, तो अब Videos का अलग सेक्शन होगा, शॉर्ट्स का अलग सेक्शन होगा। और अगर आपने चैनल पे कभी भी कोई भी एक Live स्ट्रीम की है तो यहाँ पे एक Live स्ट्रीम सेक्शन और दिखेगा। यहाँ पे एक Live स्ट्रीम सेक्शन, प्लेलिस्ट और इसके बीच में एक Live स्ट्रीम सेक्शन और आ जाएगा। उसके बाद होगा प्लेलिस्ट सेक्शन। प्लेलिस्ट सेक्शन आपको तभी विजिबल होगा। अभी क्या होता है, हर चैनल के लिए प्लेलिस्ट सेक्शन अवेलेबल रहता है, लेकिन आने वाले टाइम में क्या होने वाला है कि प्लेलिस्ट अगर आपके चैनल पे कोई भी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है जो पब्लिक है, तभी ये प्लेलिस्ट सेक्शन शो होगा। उसके बाद कम्युनिटी टैब है यहाँ पे, उसके बाद मेंबरशिप्स है। अभी तक मेंबरशिप्स वाला कोई भी हमें सेक्शन दिखता नहीं था, तो YouTube ने क्या किया कि मेंबरशिप को और एग्रेसिवली पुश करने के लिए, ताकि लोग और मेंबरशिप खरीदे चैनल्स की, क्योंकि आजकल चैनल्स का रिवेन्यू है वो थोड़ा डाउन चल रहा है, क्योंकि बहुत सारा यूट्यूब जैसे जो यूट्यूब प्रीमियम है वो बहुत ही सस्ता कर दिया है, पाँच अकाउंट्स के लिए ढाई सौ रुपये का कर दिया उन्होंने। तो लोग प्रीमियम खरीद रहे हैं, उनका जो प्रीमियम अकाउंट रहता है वो परचेज कर रहे हैं, तो अभी मेंबरशिप वाला प्रोग्राम है उसको वो ज़्यादा पुश कर रहे हैं ताकि लोग मेंबरशिप ले और जो भी क्रिएटर है उसकी अर्निंग इंक्रीज हो। उसके बाद हमारा चैनल और अबाउट सेक्शन ये सेम ही है। तो हमारे पास एडिशन क्या हुआ है, वीडियो सेक्शन हुआ है ऐड, शॉर्ट सेक्शन हुआ है ऐड और लाइव स्ट्रीम सेक्शन ऐड हुआ है। पहले ओनली ये आता था, अब ये दो सेक्शंस और ऐड हो गए हैं। प्लेलिस्ट अगर आपने बना रखी है तभी विजिबल होगा, वरना नहीं होगा। मेंबरशिप अगर आपने मेंबरशिप ये ज्वाइन बटन आपके चैनल पे आता है तभी मेंबरशिप वाला टैब भी विजिबल होगा। इसके साथ साथ एक चीज़ और हम देखते हैं कि यार इस चीज़ से है ना फ़ायदा क्या होगा, जो भी चैनल्स हैं उनको फ़ायदा क्या होगा। तो देखो जो हमारा चैनल पेज रहता है ना, जो हमारा चैनल पेज रहता है वो बहुत ही ज़्यादा व्यूज़ गेन करता है हमारे चैनल के लिए, क्योंकि बहुत सारे यूज़र्स ऐसे होते हैं अगर हमारी वीडियो सर्च में नहीं जा रही है, ब्राउज में यूट्यूब पुश नहीं कर रहा है, लेकिन मैंने किसी वीडियो चैनल की एक वीडियो देखी है, उसकी मैं और Videos देखना चाहता हूँ। जैसे मैंने किसी चैनल की शॉर्ट वीडियो देखी, अब मैं चाहता हूँ कि यार ये तो बहुत अच्छी शॉर्ट्स बनाता है तो मैं इसकी सारी शॉर्ट्स ही देखूंगा। तो उससे क्या होगा, अब यूज़र के पास पूरा डिफ्रेंशिएशन है कि यहाँ पे वीडियो है, यहाँ पे शॉर्ट्स है, यहाँ पे लाइव स्ट्रीम है। अगर उसको लाइव स्ट्रीम में इंटरेस्ट है वो तो लाइव स्ट्रीम सेक्शन में जाके जो भी मनपसंद Videos हैं वो देख सकते हैं। अगर आपने शॉर्ट्स अच्छी लग रही हैं तो आप उसकी शॉर्ट्स देख सकते हो सारी, और अगर आपको उसकी Videos अच्छी लगती हैं तो आप Videos देख सकते हो। इससे जो भी क्रिएटर है ना उसका व्यूज़ भी इंक्रीज होगा, क्योंकि यूज़र बार बार आएगा, देखेगा कौन कौन सी Videos मेरे को देखी है, कौन सी नई Videos आई हैं, तो इससे हमारा व्यूज़ इंक्रीज होगा। और ये चीज़ हम करेंगे कैसे, एक ये बहुत बड़ा कमेंट्स में भी ये इशू चलते रहते हैं कि ये जो videos, shorts tab, live stream tab, ये आएगी कैसे, इसकी सेटिंग होगी क्या कोई? नहीं, इसकी कोई सेटिंग नहीं होगी। अगर यूट्यूब अपने इंटरफेस में इसको चेंज कर रहा है, जैसे हमने देखा ना यहाँ पे जो अभी करंटली इंटरफेस है वो ये है, तो यूट्यूब अपने इंटरफेस में ही चेंज कर रहे हैं ना, तो ये आपने लगाई नहीं है, ये आप चैनल पे लगाते थोड़ी ना, ये तो अपने आप शो होता है। तो ये वाले जो सेक्शंस आएंगे ना ये भी अपने आप ही शो होंगे, वो खुद ही Videos को सिलेक्ट करेगा, खुद ही शॉर्ट्स को अलग डिवाइड कर देगा, लाइव स्ट्रीम को अलग डिवाइड कर देगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सीधा यही करना है। उसके बाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। महाकाल के आशीर्वाद से लाइक ठोक दो, आपने देखा ही होगा धासु सर को, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। और हमारे चैनल पे बहुत सारी Videos हैं, आप यहाँ पे क्लिक करके प्लेलिस्ट भी देख सकते हो, उसमें आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव Videos मिल जाएंगी। Thank you so much, bye bye.